Hey guys welcome back to the channel super sonic कैसे हैं आप सभी? होप करता हूँ आप लोग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। गाइस सॉरी मैं कहना चाहूँगा, मैं काफ़ी दिनों से काफ़ी ज़्यादा इनएक्टिव रहा था बट अब मैं एक्टिव होने वाला हूँ और आप लोगों को जिस जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो फटाफट से Instagram का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, मुझे बता दो या फिर कमेंट भी कर दो, मैं आप लोगों के लिए वीडियोज़ बना दूँगा। आज की जो वीडियो होने वाली है वो Hyundai की एक ऐसी पॉपुलर कार के बारे में होने वाली है जो कि सच में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मोस्ट पॉपुलर सेडान यानी कि Hyundai VERNA। Hyundai VERNA के कंपटीशन में दो तीन गाड़ियाँ और आती हैं, लेकिन वरना का एक अलग ही स्टैंडर्ड है, एक अलग ही लुक डिज़ाइन आपको मिल जाता है Hyundai की तरफ से। जैसे कि सियाज हो गई, होंडा सिटी हो गई, ये दोनों इस गाड़ी को काफ़ी टक्कर देती हैं। बट मेरा मानना यह है कि जो वरना है ना, वो उन लोगों के लिए ज़्यादा बेस्ट है जो कि अकेले ड्राइव करना चाहते हैं या खुद गाड़ी चलाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहने वाली है। गाड़ी की अगर मैं प्राइस के बारे में बात करूँ तो 9.29 लाख से शुरू लगभग 15 लाख रुपीज़ के आसपास में इस गाड़ी की प्राइस चली जाती है। इस कार के अंदर 1.5 लीटर का इंजन देखने को मिलता है जो कि 113 bhp power generate करता है। आज के जो सवाल रहने वाला है, आज मैं आपको दिखाऊंगा 10 ऐसे क्रैशेज जो Hyundai VERNA के हुए हैं, काफ़ी खतरनाक भी हुए हैं, कुछ थोड़े कम भी हुए हैं। तो इससे हम लोग अंदाज़ा लगाने वाले हैं कि इस गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी कैसी है, क्योंकि अभी तक इस गाड़ी का कोई भी ग्लोबल एनकैप नहीं किया गया, बट जो बाहर इंटरनेशनल मार्केट में जो क्रैश टेस्ट किया गया है उसमें इस गाड़ी ने फाइव स्टार रेटेड अचीव किए हैं। नंबर वन एक्सीडेंट के बारे में बात करते हैं जो कि मैंगलोर में होता है। अगस्त एट को ये एक्सीडेंट होता है, बिल्कुल ही मॉर्निंग में। होता क्या है कि बारिश हो रही होती है और जो ये वरना वाला बंदा है इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में चला रहा होता है। बेसिकली अगर आप ये वरना देखोगे तो ये शायद ओल्ड जनरेशन वाली है। अब यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ये बंदा जब गाड़ी बहुत ज़्यादा तेज़ चला रहा होता है बारिश में, एकदम से एक जगह ऐसी आती है जहाँ पर ये गाड़ी का कंट्रोल लॉस कर देता है। गाड़ी जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में रहती है और काफ़ी दूर तक स्किड होते हुए जाती है और जा कर के रोड बैरियर में हिट हो जाती है। यहाँ पर आप लोग गाड़ी की हालत देख सकते हो जो कि काफ़ी खस्ता हो चुकी है। खैर यहाँ पर एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, Hyundai VERNA वाला ड्राइवर रहता है भाई, उसकी जान बच गई। यहाँ पर यही चीज़ सबसे ज़्यादा बेस्ट है। तो इस बारिश के समय में आप लोग भी गाड़ी को बिल्कुल कंट्रोल में चलाया करें, जितनी आपकी कैपेसिटी है उससे दस की स्पीड कम ही चला लिया करें, वो ज़्यादा आप लोगों के लिए बेटर रहेगा। नेक्स्ट नंबर टू एक्सीडेंट, ये एक्सीडेंट है जबलपुर यानी एमपी का। एक स्कूल बस और एक वरना में ये एक्सीडेंट होता है। ये जो Hyundai VERNA है ये वाइट कलर की रहती है और जो शायद न्यू जनरेशन वाली आ रही है, आज से आने वाली से थोड़ी सी पहले वाली जनरेशन है, 2018 मॉडल। यहाँ पर होता क्या है कि एक बस जो कि नॉर्मली जा रही होती है, स्कूल के बच्चे बैठ करके जा रहे होते हैं और होता क्या है कि वरना जो कि बस के पीछे आ रही होती है और वो काफ़ी ज़्यादा रश ड्राइविंग कर रहा होता है, कभी ओवरटेक करने की कोशिश करता है, कभी एकदम से लेफ्ट राइट, तो मतलब बहुत ही बेकार तरीके से कार को चला रहा होता है। और होता क्या है, एकदम से बस थोड़ी स्पीड में आगे जाती है और एक ब्रेकर आ जाता है, बस वाला एकदम पैनिक ब्रेकिंग करता है और जो वरना वाला रहता है वो हाई स्पीड में रहता है, उसको ये लगता है कि वो ईजिली आराम से जो बस है उसको ओवरटेक करके निकल जाएगा, बट ड्राइवर के मिसजजमेंट की वजह से जो कार है वो जाकर के बस के नीचे, मतलब जो बैक साइड है उसको हिट करती है।
और
यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डैमेज देखने को मिल रहा होगा आपको कार में और मिलेगा। जो वरना होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में आती है।
भी
खैर यहाँ पर जितना इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिल रहा है, को पैसेंजर साइड जहाँ पर कोई बैठा ही नहीं होता, इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ड्राइवर रहता है, जिसकी वजह से इस बंदे की जान बच जाती है और मुझे लगता है कि अगली बार से ये ऐसी बेवकूफ़ी बिल्कुल भी नहीं करेगा।
नेक्स्ट
नंबर थ्री, ये एक्सीडेंट है पंजाब का। बलबीर पेट्रोल पंप पे एक्सीडेंट होता है पठानकोट में। एक वरना जिसे काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में चलाया जा रहा होता है, वो भी सिटी के अंदर, और एकदम से कार जो है अपना कंट्रोल लॉस करती है और काफ़ी दूर तक घिसती हुई जाती है और जा करके एक पोल को हिट करती है। यहाँ पर कार का डैमेज आप लोग देख सकते हो, पोल से हिट होने के बाद गाड़ी जो है वो ऑलमोस्ट पिचक चुकी है। जो ड्राइवर है खैर उसकी किस्मत बहुत अच्छी रहती है, वो इंजर्ड तो होता है बट ज़िंदा बच जाता है। कार में अगर आप लोग यहाँ पर डैमेज देखोगे तो कार में अच्छा खासा आप लोगों को डैमेज देखने को मिल रहा होगा चारों तरफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा बुरा हुआ इस कार के साथ। लेकिन अगर आप लोग भी ऐसे हाई स्पीड में गाड़ी चलाएंगे और कार अगर आउट ऑफ कंट्रोल होती है तो आपके साथ ये होना नॉर्मल सी बात है। Next number next number four accident, ये एक्सीडेंट दिल्ली का है। आज़ादपुर फ्लाईओवर अगर आप लोगों ने देखा हो, जो कि मेरे घर से काफ़ी ज़्यादा पास में है, वहीं पर ये एक्सीडेंट होता है। एक ब्रांड न्यू वरना जिस पे एक अभी टेम्परेरी नंबर रहता है, वो नॉर्मली इस फ्लाईओवर से जा रही होती है और एक ऑटो वाला उसके सामने चल रहा होता है। ऑटो वालों की मैं ये कभी कभी देखता हूँ, सबको तो नहीं कहूँगा, लेकिन कुछ ऑटो ड्राइवर ऐसे होते हैं, अगर उन्हें कट लेना है तो एकदम से सडनली कट ले लेते हैं, पीछे देखते तक भी नहीं है कि कोई गाड़ी आ रही है या फिर नहीं। तो एग्जैक्टली यहाँ पर यही चीज़ होती है, एक ऑटो वाला बिल्कुल सीधा सीधा जा रहा होता है और उसको राइट ना जाकर के लेफ्ट जाना होता है और वो पीछे देखता ही नहीं है, एकदम से अपने ऑटो को लेफ्ट घुमा देता है। जस्ट उसी के पीछे वरना आ रही होती है जो कि थोड़ी सी स्पीड में रहती है और जैसे ही वरना का ड्राइवर देखता है कि ऑटो लेफ्ट हो गया है तो वो उसको बचाने के लिए एकदम से जो कार का स्टीयरिंग है वो राइट में कट कर देता है।
जो
वरना है वो जाकर के डिवाइडर से हिट होती है और ये टक्कर इतनी ज़्यादा ज़ोरदार रहती है कि जो वरना है भाई हिट होने के बाद जो दूसरी वाली अपोजिट साइड का फ्लाईओवर है उस पर जाकर के गिर जाती है। खैर यहाँ पर बंदे की किस्मत अच्छी रहती है कि फ्लाईओवर से नीचे गाड़ी नहीं जाती, अदरवाइज़ तो मुझे नहीं लगता कि वरना भी उन लोगों को बचा पाती, चाहिए कितनी ही सेफ रहती। खैर यहाँ पर जो एक्सीडेंट होता है इस गाड़ी के अंदर एक लड़का और एक लड़की ही रहते हैं, जिन दोनों की ही जान बच जाती है क्योंकि उन्होंने सीट बेल्ट भी लगा रखी होती है और गाड़ी के टाइमली एयरबैग्स भी ओपन हो जाते हैं। Next number five accident, Karnal HR का ये एक्सीडेंट है। टॉप मॉडल वाली जो वरना आती है जिसके अंदर आपको सिक्स एयरबैग्स देखने को मिलते हैं, ये वही वाली वरना होती है। एक्सीडेंट होता है, काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में कार को चलाया जा रहा होता है और एकदम से गाड़ी का जो कंट्रोल है वो खो जाता है। वैसे वरना को भगाने में मज़ा तो ज़रूर आता है, लेकिन जब वो आउट ऑफ कंट्रोल होती है तो उसे कंट्रोल करना आसान काम नहीं होता। यहाँ पर एग्जैक्टली इन लोगों के साथ यही होता है, जैसी ही गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल होती है वो काफ़ी दूर तक स्लिप खाते हुए जाती है और जा कर के एक बड़ा सा गड्ढा रहता है उसके अंदर गिर जाती है। गाड़ी के अंदर आप लोग डैमेज देख सकते हो, अच्छा खासा आपको डैमेज देखने को मिल रहा होगा। जितने भी एयरबैग्स थे यानी छः एयरबैग्स के छः एयरबैग्स ओपन हो गए, जिसकी वजह से इसके अंदर बैठे दोनों पैसेंजर्स की जान बच गई, उनको मामूली सी भी खरोच नहीं आई। बट अगर आप वही गाड़ी की तरफ नज़र डालोगे तो आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डैमेज देखने को मिल रहा होगा। नेक्स्ट नंबर सिक्स एक्सीडेंट, ये है चंडीगढ़ का एक्सीडेंट जो कि रात के डेढ़ बजे होता है सेक्टर बीस में। ये एक्सीडेंट भाई अब लोगों की गलती की वजह से होता है, जो लोग रॉन्ग साइड जाते हैं।
एक वरना जिसमें दो लोग बैठ करके इजीली अपने घर की तरफ जा रहे होते हैं और एक महिंद्रा ऑल्टूरस जिसमें बैठ करके दो लोग आ रहे होते हैं अपने दोस्त के बर्थडे सेलिब्रेट करके, और ऑल्टूरस वाले जो बंदे रहते हैं वो रॉन्ग साइड आ रहे होते हैं। और नॉर्मली रात के टाइम में रोड खाली रहती है तो सब सोचते हैं कि भगाओ। यहाँ पर वरना वाले की भी गलती रहती है, लेकिन उससे ज़्यादा गलती रहती है महिंद्रा ऑल्टूरस वाले की, क्योंकि वो पूरी तरीके से रॉन्ग साइड आ रहा है। अब चाहे वो दस की स्पीड पर आए या पचास की स्पीड पर आए, रॉन्ग साइड तो रॉन्ग साइड ही होता है। वरना वाला बंदा थोड़ी सी स्पीड में रहता है और जैसे ही वो कर्व से गाड़ी को घुमाता है, एकदम से सडनली जो ऑल्टूरस है वो उसके सामने आ जाती है। दोनों ही गाड़ियाँ आपस में कोलाइड हो जाती हैं। जो ऑल्टूरस रहती है उसकी भी स्पीड अच्छी खासी रहती है और जो वरना रहती है वो उसकी तो स्पीड रहती ही रहती है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दोनों ही गाड़ियों के फ्रंट में इतना ज़्यादा डैमेज है कि उन दोनों की ही हालत ख़राब है।
दोनों
ड्राइवर्स रहते हैं भाई वो काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो जाते हैं और जो उनका को पैसेंजर रहता है उन्हें भी थोड़ी बहुत चोट आ जाती है। तो इसीलिए गाइस मैं कहता हूँ कभी भी रॉन्ग साइड मत जाओ, क्योंकि आप लोगों को नहीं पता कि कब आपके साथ क्या हो जाए। नेक्स्ट नंबर सेवन एक्सीडेंट के बारे में बात करते हैं। ये एक्सीडेंट है ग्वालियर का, जो कि सैटरडे को होता है और ये मुझे लगा कि बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही खतरनाक एक्सीडेंट होता है।
क्या है
कि चार दोस्त जो कि अपनी वरना में बैठ के ग्वालियर से मुंबई की तरफ जा रहे होते हैं और रास्ते में एकदम से उन्हें कोई न्यूज़ देता है कि मतलब वहाँ बारिश वारिश हो रही है, मौसम ख़राब है, मत जाओ, तो उन लोग अपना प्लान कैंसिल कर देते हैं। वो वापस अपने घर की तरफ रवाना होने लगते हैं। वहाँ से आधे रास्ते में से पहुँचने से कुछ टाइम पहले ही उनकी वरना का एक्सीडेंट हो जाता है एक ट्रक से। जो ट्रक है वो वरना में हेड ऑन कॉलिजन कर देता है, जिसकी वजह से जो दो दोस्त रहते हैं, मतलब जो ड्राइवर को ड्राइवर रहता है, उनकी तो ऑन the spot death हो जाती है। तो दूसरे दो दोस्त रहते हैं भाई उनको काफ़ी ज़्यादा इंजरीज आती है, वो हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं, जिनमें वहाँ पर उनकी जान तो बच जाती है।
बट जो
लेकिन इससे मैं यही कहूँगा कि भाई मौत आपका कहीं भी पीछा नहीं छोड़ सकती है। आपको अगर मौत आनी है तो आनी ही है। आप अपनी तरफ से हमेशा सिक्योर रहें कि आप अपनी गाड़ी को हमेशा अपनी लिमिट में चलाएँ और एक बढ़िया बिल्ड क्वालिटी वाली कार लें। नेक्स्ट नंबर एट एक्सीडेंट। ये एक्सीडेंट वरना और ट्रैक्टर के बीच में होता है, जो कि झारखंड रांची में होता है। हाई स्पीड में ये एक्सीडेंट होता है। आप लोग जानते होंगे कि जो थोड़ा रूरल एरिया रहते हैं वहाँ पर खेतों में काम करते ट्रैक्टर एकदम से रोड पे आ जाते हैं। वो एक बार को देखना भी पसंद नहीं करता है कि कोई गाड़ी आ रही है नहीं आ रही है। एक तो उनके ट्रैक्टर भी इतने ज़्यादा ओवरलोडेड रहते हैं कि क्या ही बताऊँ। यहाँ पर एग्जैक्टली यही होता है, एक खेत में से जो सामान वामान भर के एक ट्रैक्टर आ रहा होता है रोड पर, और वरना जो रहती है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्पीड में रहती है, लगभग 140 प्लस की स्पीड में। यहाँ पर मैं वरना वाले को भी भाई कहूँगा कि उसकी भी गलती है और जो ट्रैक्टर वाला है उसकी तो गलती है ही है। यहाँ पर एग्जैक्टली सेम यही होता है, जैसे ही वो अपना ट्रैक्टर लेकर के रोड के बीच में आता है, एकदम से वरना उसे पूरी तरीके से हिट करती है, क्योंकि ड्राइवर इतनी देर में समझ ही नहीं पाता कि उसे क्या करना है, इतनी देर में गाड़ी जो है वो हिट हो जाती है। ट्रैक्टर जो है भाई दो टुकड़ों में बढ़ जाता है, तो आप खुद ही अंदाज़ा लगाओ कि स्पीड कितनी ज़्यादा रही होगी। और जो ट्रैक्टर का ड्राइवर रहता है उसकी ऑन the spot death हो जाती है। वहीं अगर आप वरना की तरफ नज़र डालोगे तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा डैमेज देखने को मिलेगा गाड़ी के अंदर, अच्छी खासी चीज़ों का नुकसान हुआ है।
और
जो वरना के ओनर रहते हैं, खैर इनकी जान तो बच जाती है, लेकिन ये थोड़े बहुत इंजर्ड भी हो जाते हैं। नेक्स्ट नंबर नाइन एक्सीडेंट। ये एक्सीडेंट होता है एक हाईवे पे, जहां पर 90 से 100 की स्पीड में वरना जो है वो क्रूज कर रही होती है और एकदम से दो बैल इनकी गाड़ी के सामने आ जाते हैं। वरना जो रहती है वो पैनिक ब्रेकिंग करती है, बट लास्टली लास्टली आते आते वो हिट कर ही देती है बैल को।
यहाँ पर मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा, जो रूरल एरिया रहते हैं कि गाँव के एरिया, तो वहाँ पर मैंने अक्सर ये चीज़ देखी है, एक्सीडेंट थोड़ा बहुत होगा नहीं कि लोग आगे इकट्ठा हो जाते हैं और वहाँ के लोगों की डिमांड भी इतनी ज़्यादा रहती है, एक मुर्गी मर जाए तो भाई पंद्रह हज़ार लगेंगे, पचास हज़ार लगेंगे, मतलब कोई सेंस ही नहीं है।
हैं।
तो यार इस चीज़ के लिए बचने के लिए क्या करना चाहिए आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मतलब काफ़ी बार मैंने ये चीज़ देखी है कि अगर गलती आपकी ना भी हो, अगर गलती जानवर की है, जानवर ही कूद गया, तो फिर तब भी वो आप लोगों को ही ब्लेम करेंगे कि नहीं आपने ही गाड़ी ठोकी है। तो इन लोगों के साथ भी एग्जैक्टली यही होता है। खैर मेरा मानना यह है कि भाई पैसा तो अपनी जगह है, बट इन लोगों की जान बच गई वही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाड़ी में भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज आया है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो गाँव वाले रहते हैं वो इन लोगों से डिमांड करते हैं कि हमारे बैल को चोट लगी है, उसे ठीक कराना है, तो आप हमें पचास हज़ार रुपये दो, साठ हज़ार रुपये दो। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं गलत है, इस चीज़ के लिए एक्शन लेना चाहिए। एज अगर आप लोग पुलिस कंप्लेन करते हो तो उन लोगों को भी ये चीज़ समझनी चाहिए। नेक्स्ट और लास्ट एक्सीडेंट जो कि एक वरना का है, जो कि हाई स्पीड में ही एक्सीडेंट होता है। हमेशा किसी भी कर्व पे जाने से पहले अपनी गाड़ी की स्पीड तो आप सभी जानते हो कि कम कर लेनी चाहिए, बट गाइज़ आप अपनी गाड़ी को पहले ही कंट्रोल में चलाओगे तो ही बेटर रहेगा, क्योंकि आप लोगों को नहीं पता कि कब कौन सा कर्व कहाँ आ जाएगा। तो यहाँ पर यही होता है, एक ऑटो वाला जो कि सामने जा रहा होता है नॉर्मली हाईवे के बीचों बीच में एकदम से वो अपनी सवारी लेने के लिए गाड़ी को लेफ्ट में कट कर देता है और पीछे से आ रही हाई स्पीड में वरना एकदम से उसे देखती है, वो काफ़ी पैनिक ब्रेकिंग करती है।
जो
वरना का ड्राइवर रहता है वो एकदम से सडनली होपलेस हो जाता है और उसे समझ नहीं आता वो क्या करे, तो वो एकदम से राइट में अपना जो स्टीयरिंग व्हील है उसे कट कर देता है। होता क्या है, जो डिवाइडर आप लोग यहाँ पर इमेजेस में देख सकते हो, उस डिवाइडर से उड़ती हुई गाड़ी इतनी दूर से डायरेक्शन में घिसटती हुई काफ़ी दूर तक जाती है, जा करके एक नाले में गिर जाती है।
उसी उसके बाद
यहाँ पर आप लोगों को सबसे ज़्यादा डैमेज देखने को मिल रहा होगा वरना के बम्पर में और फ्रंट साइड में, क्योंकि वहीं से सबसे ज़्यादा ये डिवाइडर से लड़ती हुई आई है। खैर इसके अंदर दो ही लोग रहते हैं जिनकी जान बच जाती है, उनको ज़्यादा चोट नहीं आती। एयरबैग्स जो हैं वो टाइमली ओपन हो जाते हैं। तो भाई मुझे लगता है अगर मैं वरना के बारे में बताऊँ तो वरना एक काफ़ी ज़्यादा सॉलिड कार है। आप लोगों को क्या लगता है? बट मुझे ऐसा लगता है कि Hyundai पहले से अब कहीं ना कहीं थोड़ी कम सॉलिड गाड़ियाँ बना रहा है। आप लोगों का क्या मानना है? एज अगर मैं एग्जांपल दूँ तो शायद मुझे लगता है जो नई वाली आई ट्वेंटी है उसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो पुरानी वाली से कम है। आप लोगों को क्या राय है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बाकी Instagram पे फटाफट डीएम कर दो किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए।